तो हमने आपको बताये था कि हम MDCAD preparation पर एक प्रॉपर वीडियो बनाएंगे यह वीडियो तोड़ी से लेट हो गई क्योंकि हमें एक एक स्टूरेंट से प्रॉपरली पूछना पड़ा कि वन्होंने MDCAD के लिए किस सरह प्रॉपेर किया जो हमारे साथ अभी ख़बर मेडिकल इसलिए उसमें तोड़ा सा टाइम लगा तो सबसे पहले हमने वीडियो सब स्टूरेंस को में मैसेज किये तो जिन्होंने हमें वीडियो बेज़ी हैं वह हम आपके साथ शेयर करेंगे किस तरह से आपको प्रिपेर करना चाहिए MDCAD exam के लिए उसके बाद जो चीज रह जात करणी मेरे 22 आर्व मार्स तेहं बार चीज इंटर्टेस में मैरे 19 मार्स तेहं और हमारी सेयर ने कहा है कि प्रेप्लण की तो भुक्स में मैं कि रहा है यह चंदिएrar हुदी पर sommes עद के सतला दूब पांस curator नी चानीय के कि अउट करला वह था इंस्ट के लिए हुद। एक खतनी घ्म गत्र कुषब Comics के लिए कफ़े इस में पार वसक एक हड़ी हुद। सब्सक्राइब करता है अगर सेवंडी परसेंट ज़्यादा एमसी क्यूज आते हैं वहाद ज्याना नहीं पूछा था कि जान कर लो कि नहीं तो उनने कहा था कि अगर सेवंडी परसेंट ज़्यादा एमसी क्योज आते हैं तो पर ना जान करो फाइदा हो बशार करती है तो मैंने जानते नहीं तो उसके साथ तो प्रेक्टर स्टेस्ट भी बहुत जार रोते हैं इन्ज कर जादा दिया तो कोई बात नहीं है मेरे बाध से दोस्ते ना तो वह बेखे परे परेशान उती थे में परेशान विदा जब माक्स कम आजा थे लगन इन पर डिपेंड नहीं करता वस तो अगर माक्स सही आ जाजाए तो ठीक है अगर ना भी आ जाजाए तो कोई भी टेंशन ना लो दो अरोस के बाद मैंने कुछ नहीं बढ़ा था आ मैं खुद एप्येस के स्टुडंट हुआ आप इसके स्टुडंट के नोच अच्छी होती है तो इसलिए मेरे जरूरवत नहीं थिंग्लिए के लिए इसदफा जो है ना पिछने फ़ा हमारे साथ पहने टाइम नहीं था ना तो फैटल के बु पिछली दफ़ा हमारे टेस्ट में भी बहुत ज़ाद हैंची कि वहीं फेडल से काप पेश गए तो फेडल की बुक्सा कर टाइम हो तो वह ज़रूर पढ़ लें, वह बहुत ज़रूरी है मैंने भी लेदी लेकिन इतने ज़्यादा पढ़ी नहीं थी टाइम इतने ज्यादा नहीं था क्योंभी पढ़ने और कोर्स जो है ना, मैंने तो तकरीबाद तीन-चार दफ़ा खदम किया था हमारे पस टाइम बहुत जादा था कि क्योट टेस्ट दो तीन दफ़ा डिले है है त्यारीच हायत है फिए 119 मास्थ ए नम्डिकेट आपार किसी काम्जी समय काम्चा काम्चा किसी अपथ च्रेमी और ये बर जाने अचाइमेट बेट से लखाचा प्रका मैं ये लेग दिन केमिन is that if asked about books so you can go for prep books and practice books of kips academy which i found really helpful and other than that you can go for like everybody in kpki i guess goes for those which are genius and champions so i i found this combination very helpful and thanks so this is my experience that i want to share with you so first of all three things that are important in national indicate first is our textbook so if you have a federal textbook it is a national textbook foundation so it is very good and there are clear concepts so if you have a textbook you can use it to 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 use it with the बस वह आप खुद ही दे कि अगर किसी के पास्टाइम हो तो यह संस्ट ही दे के लिए और बायोलजी के लिए तो जो हमारा टेक्सबूक है वह काफी अच्छा है और उसमें अगर कोई पास्टाइपर के बिस्ट करना चाथ है तो वह बीटीक है बायो शुद ही थे अप्सटाइब गार बायों यह से ब्सक्राइप तुरिक इस नहीं फैरे जो में जो बहुत ही जरूराय चीज है आपका टेक्सबूक है तो टेक्सबूक को जहते से ज्यादा स्यों रिडर रिए करें और उसको जितने भी आप उसको संजीगे उना आर पिर अबिधितम कालिज कि शावार, अबिधितने का कि हम एक शाट वेडियो बनाएंगे, फ़र्ड जूनियस गाइड़नस, गाइड़नस अब जूनियस के लिए एक शाट वेडियो बनाएंगे, इसमें ये गाइड़नस हो भी मतलब हो, कि आपका F.C. से लेकर KMC का सफर की सतरा न तो मैं कहूंगा कि ये फोर इंपॉर्टन बाते हैं जो F.C. से आपको KMC देख रहा सकती है, वो चार बाते मैंने फुदा बज़र की हैं, अब अमिताद में KMC में प्रोड़ाओ की कि मैंने इन 4 बाते को फालू किया हुए है, सबसे पहरी बात ये हैं कि आपने सेफ्ट को स तो दिन में 12 गटों को की स्टुडी पापी है, तो इसमें इसमें इस तरह करना है कि 1.5 और आपने के टिवरी को देनी हैं और पे लिए हाफ और आपने QC क्योंकों से स्टुडी करें हैं, तो मैंने तो बहुत सार इस स्टुडी किये हैं, लिकिन जो सबसे आम और इंपार् एक इंपॉर्ष्टन बुक है फिडिक्स के लिए, कंसेक्टुरिस के लिए सेय॥ मसे कुछी। सुछे क्राइड के लिए कुछी के सिर्फ। लिए एक एक एंपॉर्टन बुक है कंसेक्टुरिक्स के लिए और номon specially ऐखुए। बाइल को आपने सर्फ बुक को देखना है, कोई हम से फ्यूज नहीं, हाँ, मैदर आफ टीचिंग जो है ना, मैंने सर याद से और सर बिलाल से सीखिए, आप इससे प्लासिद दे सकते हैं, और उसकी मतलब, वो स्टुड़ी क्या है, चेंस्टुड़ी है, बस मैंने दूसरे बाइडियोस में पताया हुआ है, किस तरह होती है, वो चेंस्टुड़ी है, और चोथी इंप्रॉड़ंट बात क्या आपने संड़्े टेस्ट को ले दे, संड्यकेस्ट, अपने हर संड्यकेस्ट नहीं दो इप्रॉड़न एकाड्मी जिसमें नहीं, टेस्स नियों है, सब स ये दो एकेमिक चुलेना वह बहुत मतलब कंसेप्टिल टेस्ट होते हैं और इंसे क्यों गोर्टरिल इवेंट दे रहते हैं तो ये चार बाते हैं जो आपको एक सी से केमसी ते प्रिया सकते हैं सबसे पहरी बात के दिन के स्टार्ट में आपने सुषायसीन का पुझना जा था दिल था ये चारे छीम ही..! तो आपने थो दो गंटे तटेने तो निक्निस को लिए हैं, तो आपने दो गंटे बेगा, जए नहीं ठी इतने ह सोधी हैं, तो आपने दो गंटेन समुने हैं. मुस्त्फा अमीन, ट्रॉम में अट्विते तैडिस्ट इन्स प्राम होंटाब आगाइ रॉट्ष लॉट्ष छोल्स यॉए और भीर्ट टॉचितों थी तैटिस्टर्स का माने लेका झाल व्हाल आफ तो आफ अजिस्ट प्रजावा बैट वेजन दाफ फाइड वोग्स पर इसके अप्रइब पर फोकस करें इसोटीक गात Sunday Test कि इतने आप Sunday Tests की है जो ज्ञी है जी मिलेंतना को पोईटकुट्स ज्यादा मिलेंगे थिए भूख जी आप Sono अशामडमने को दो लो लननाम महम wydıkt कॉल सब्सक्राइन का स्टूऑनट हूँँ और मैने नेशनल म्डेकरकात में 185 out of 200 मार्क्स लिये हैं तमाम med school aspirants के लिए मेरी advice यही होगी कि आप time पर अपनी preparation start करें ताकि आपके पास ample time हो ठीक है आप work पर अपनी preparation अच्छे तरीकी से complete कर सकें इसके लावा अपने concepts clear करें जितनी भी important facts and figures है जिसकी subject की हो आप उसको अच्छी तर memorize कर लें और most importantly practice lots and lots of mcqs क्योंके mcqs यह आपके test का pattern होगा तो if you are already well worse with it so that will hopefully insha Allah help you and be confident have faith in yourself and you will hopefully make it through assalamu alaykum my name is mohammad maz bin zahid I did my fse from icms college bishawr and I scored 184 marks in mtk 2020. अच्छा कसर junior zamse zawaal पूच लेते हैं के आप लोग intertest के लिए कितना hours पढ़ते थे तो उनको मैं यह कहूँगा कि अगर अभी साथ आप लोग serious study start कर लें तो दिन में average age to 10 hours दिया करें बजाए इसके कि पर आखर मैं आप लोग 15 गैंट पढ़ें उस वक्त वैसे भी study नहीं होती बंदे से और इसके साथ-साथ मैं यह भी कहूँगा कि अगर कोई चैप्टर आप लोग कवर कर लेता हैं अपने इंटर टेस्ट प्रेपरेशन के लिए तो उसके फॉरण बाद ही आप लोग कोई दो या तीन different MCQ books से उसके MCQs कवर कर लिया करें ताके पर आखर में आप लोग को MCQs टैकल करने में कोई problem ना हो मेरा नाम मुहमद आसम शाय है मेरा नाम मुहमद आसम शाय है और मेरा NM Decade में जो स्कूर 184 है मैंने अपना FAC EPS तरभेले से किया जिसमें मेरे 1030 मार्स थे और अबी मैं अलहमदिल्ला खैबर मेडिकल कॉलिज में मेरा अड्मिशन हुए जहां तक M Decade की प्रेपरेशन की बात है तो मैंने ऐसा किया था कि मैं अपनी टेक्सबॉक्स पड़ता था मैंने फड़ल की भी पड़ी थी प्लस के बीक के दोनों की पड़ी थी इसके लावे प्रेटिस बुक्स मैं करता था और प्रेटिस टेस्ट मैं बहुत जादा देता था मैं इंटरनेट से भी जो मुझे मिलते थे वहां से डाउल करता था और फिजिकली भी देता था कुछ नोट्स भी होते थे वटसैप ग्रॉप्स में या पिर फेसबुक में तो उस पे भी मैं नोट्स वगारा था जहां तक जुनियर्स को एडवाइस है मेरी वह यह है कि प्रेटिस टेस्ट में चीज़ है आप प्रेटिस टेस्ट जादा से जादा दियाकर उसमें आपकी फिलिंग स्पीड भी छी होगी आपको बहुत जादा ट्रिक्स भी मिलेंगी और बहुत हेल्प मिलेगा आपने प्रेटिस टेस्ट जादा से जादा देने मैं से करता था कि बबल शीट्स की फोटो कापी बना लेता था इंटरनेट में कहीं मेरे पास बबल शीट्स वगएरा मिलती होती है इमेजिस वगएरा में तो उसके फोटो कापी करके तो पर मैं अपने घर में खुली टेस्ट देता था टाइमर वगएरा लगा के और फिसिकली भी मैं देता था तो प्रेट्स टेस्ट में चीज़ है इसके लावा स्टेडी ज्यादा ज्यादा करनी होता आपको वो पता है और फिर एंपीप्यस में मज़े ही मज़े होंगे असलाम अलेकुम मेरे नाम हुजर्फा बिन हामेथ है और मेरे अपने फिसिस्टामे कॉलिप पिशावर से किया और मेरे अमडिकेट में 184 माक्स आए हैं और करनली मैं खैबर मेडिकल कॉलिज पिशावर में पढ़ रहा हूँ जो स्टूड़न इस साल अमडिकेट देंगे उनको मैं गार्डनस देना चाहूंगा कि जो बायोजी है आप उसको वोर्ट वोर्ड याद करें आपको हर एक चीज़ की याद होनी चाहिए और अगर आप फैटल बोर्ड से की बुक्स आपकुछ पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा क्योंकि उस उन में कुछ अपने और इसमें परेके एक रियर आपको याद औरियु में सारा कुछ कॉंसर्ड की साथ है आपको कॉछ आंसके इसमें पूर अप पर पहले आप चप्टर को थोरल रिड कर अपन खाम अखाद एक खास का फेक्ट इस्टरस आपकी टाइम मेरेजमेंट पर बोथ फरकोग और आप पेपर टाइम पर कर पाएंगे थैंक यू असलाम अलेकुम मैं इस महामद इबाद लाखान I have studied my F.S.E. from Islamiya College Bishaur with nine ninety five marks now and I got 184 marks in MDK 2020 and now I am studying in 해요 Bayer Medical College Bishaur My tip for the juniors or NMD !" Sprint is that do smart work with hard work too cuz I think I made it with a smart work rather than the hard work like this So be smart guys bye-bye ना मैं मुहुम्त सणानु है, मेरा तालो डिस्ट्रिक पिशावर से है, मेरे M.D. केरे 182 मांक्स आए ते और FAC मेरे 1023 मांक्स थे पिशावर बॉट से, और पूर्ड मेरे 4 पॉर्ट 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 थी, और अलहमदलिल्ल्ह इसलाम कार्मी मेरे 1st पॉर्ट पॉर्ट थी, मेरे रहे शृट्ज से, मेरे शावर्ट के लिए अ shift पोई पॉर्ट मेरे शाओ किलिस्ट है कि मैंने इसलाम एक करशावर से, तmost हो इसा किया धुर्ट पॉर्ट फॉर्ट थी मेरा नाम बिलाल खान है, मैंने वेसी पीस कोलेज मर्दान से की है, मेरे मेरे 181 मार्क्स आए है मैं यह सचेस्ट करूगा कि आप स्यादा से ज्यादा प्रेक्टिस करें, मेरे जितने आपके प्रेक्टिस ज्यादा होगी आप में टेस्ट में अच्छा पर्फॉर्म करेंगे Assalamu alaikum dear, my name is Besubhavuddin, I am a student of Hebrew Medical College Peshawar. I have done my FSC from Government College Peshawar where I got 1015 marks. I got 180 marks in the National MDKate. I will suggest a pro tip to my junior and MDKate experts. Do read your course contents carefully and thoroughly, revise it again and again, then go for the MCQs, do it carefully. Okay, thank you so much. Assalamu alaikum, my name is Jeb Rashid, मैंने अपना FSC Islamic College Peshawar से 95 marks रसाद देना था, और NMDKate में मेरे 181 marks से है, भी में खेंसी में आपरा है, और study के लिए असा है ना, कि smart study करू, full concentration के साथ, और one and a half hour के बाद तक्रीबन 10-15 मेंड का break ले लिया क्रोंसा, कियो से दपके देमाक्रेश वाया और अपना FSC Islamic College Peshawar, I have done my A.V.C. from East College Loshera, and clear ETA NMDKate this year, and obtained 180 marks, and now I am in FSC Islamic College. वासित बाद में गाता के एक्डोटिबस भी देनी है, तो tip sample है, ऐसा है कि आपने अपने टेक्स बुक को, जो के पी के टेक्स बुक है, उसको फालो करना है, और बाकि जो है, A.V.C. कुई भी ज़रूरत नहीं है, अगर आपके concept clear है, अगर concept में मसला है, बहुत मसला है, तो आप जो है, A.V.C. की तरफ जाए, लेकर अगर concept clear है, तो आपने इस टेक्स बुक को पालो करें, अगर एक दो concept में मसला है, तो आप YouTube को हैरा से भी कर सकते हैं, और दूसरी बात कि इस साथ जो है, A.V.C. के पीछली सान से, तो इसके लिए आपने वो फेड्रिल के बुक्स जाए जाए जए जो पायो खीरणी की है और घ्रेंस्टी की तो से बी इसे भी लएस जाते हैं, और अगी जो एम सीकूस की बातů है, कोंसाई भो पालो करें तो कोच नहीं होता, वह ऐसे कहते हैं कि हमारे इसने MSQs में च्वेंट ये कोच नहीं होता, वह सब्सक्राइब के रहे होता है, आप प्रैक्टिस करें MSQs के लिए जो भी पुर्स आप लें, सर्केंटेक्स को अच्छिक्ली भालो करें और साथ में फेडियर की भालो करें, ना ख् Alhamdulillah, I am studying at Khyber Medical College, Fishhawar. My advice to all my refeiter friends and freshers, to have consistence on your hard work, have fashions, do your best, believe in Allah and you will rock, inshallah. Assalamu alaikum, I am Shazad Ali. I have done my VC from Tibeshari Dharmi College, Maradhan. Score 181 in MDK 2020. Futures for the students are, be conceptual, be a smart worker, avoid rata, and always develop the skill to understand the textbook and remember, helping others is just like helping yourself. Thank you. Assalamu alaikum, my name is Abdul Basit. I have done EPC from Islamic College, Fishhawar, with 997 Mars. I secured 180 Mars in MDK 2020. Please students, you have studied books, then you have to focus on books. focus, you have to focus on your focus. You don't have to focus on your attention, and you don't have to focus on your attention. You don't have to focus on your attention. Please study. Thanks. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. My name is Hamza Mehud. I have done Islamiyah College in MDK 2020. I had my 179 marks in MDK 2020. I will tell you that you have to focus on your focus on your textbook and use the federal textbook. Thank you. Assalamu alaikum guys. I am Muhammad Shahan Khan from Islamiyah College, Peshawar, and I have scored 179 in MDK. I would like to say that if you want to get admission in any medical college, so one thing which you will have to do is that just study hard, believe in yourself, and pray for Allah. Assalamu alaikum. My name is Danyal Khan. I have done my FSC from Islamiyah College, Peshawar. I got 176 marks in the National MDK. Regarding to the preparation of the National MDK, I would suggest to sharply focus on your books and along with that, I also give a look to the federal books. Assalamu alaikum. I am Heather Zaman. I have done FSC from Islamiyah College, Peshawar, and I have scored 1019 marks. And in National MDK, I have scored 178 marks. I would like to advise the NMDK experience to focus on your book. Clear H in every concept of your book. Thank you. My name is Muhammad Lohman. I have done my FSC from Islamiyah College, Peshawar. I have scored 177 marks in NMDK. My initial advice to the NMDK student is that to be advised by the NMDK students who have been chosen for the NMDK, whether it's only for a monthly report or a little to the NMDK student. So, when you start out with the NMDK student, It's about a lot of responses to the NMDK students. In the NMDK students, the NMDK students and the NMDK students who have been chosen for me is known for a sample. But not imagine if you need to be chosen after NMDK students. So, if you have chosen to be chosen for NMDK students, इन सब चीज़ों को मैं आपके सामने एक समरी की फॉर्म में बता देता हूं कि बेसिकली आपको करना क्या है अगर हम सब्जिक्स पर आएं तीरों फिजिक्स, केमेस्ट्री, बायोलोजी तो सबसे पहले हम के पूर्ट के बारे में बात करेंगे फैर्टल और पंजाब को में बता देता हूं अगर आप बायोलोगी पर आएं तो विजिक्स के और सकते हैं आपको क्रामिंग नहीं की जाए हैं आप रत्ता में एक जाद ,श्क।, बार नाने चैन के परकाद में रत्ते हमें हैंको इतनी प्रतॉड़्त, ऑप सब कने रthouse, और एकर एक र डामिंग करना है तोड़ा साब ने अपने आप से पूछना है कि इस टापिक में मैंने सीखा क्या है क्योंकि रीडिंग से इतनी असानी से चीज़े क्लियर नहीं होती तो आपको बार बार रीड्स देना होंगी और फाइफ रीड्स अगर आप एक टापिक को कॉंटिनियूसली देंगे तो वो आपका हो जाएगा एजी ली सही है तो बार रीड्स देना हो जाएगा क्यों वो आपने बुक पर ही डिपेंड करना है तो इसलिए आपको मुस्ली अपने बुक की चीज़े अच्छी तरह से याद होने चाहिए फिजिक्स में इस तरह है कि आपके जो पीछे शॉर् हैं और उसमें में में चीज़े होती हैं जो आपको तब तक समझ रहेंगी जब तक और आप याद नहीं कित तो आप प्रैक्टिस से करेंगे और अगर आपकी क्रैयमिंग रट्टा आपका अच्छा है तो पर उससे हो जाएगा आपका ठीक है में अच्छा उसके बाद हम आते हैं ये तो सिंपल में आपको इक आइडिया दे रहा है कि तेनों सब्जिक्स किस तरह से कफ़र किहां सके हैं मैं जो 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 में बाती हैं कि अच्छ इनतीनों सब्जिक्स के लिए आपको क्ष़नоже बुक्स बेस hustle करने ही मैं आपको मार्स के रेंज में बता देता हूँ कि हमारे साथ जो स्टूडंस है न होनों ने कौन कौन से भुक्स की और उनके मार्स किस रेंज में आई बनलब टॉपर लेवल के स्टूड़न्स हैं और जिन्होंने सिर्फ खबर पक्तुनफ़ा के जो टेक्स्ट बुक्स हैं उन पर डिपेंड किया तो उनके मार्ग्स आए हैं कुछ स्टूड़न्स ऐसा हैं कि जुन्होंने सिर्फ खबर पक्तुनफ़ा के बुक्स बढ़ें लेकर उनके मार्ग्स भी 185 प्लस तो उनको एच किस चीज़ ने दिया है उनको एकैडमी ने बहुत ज्यादा है उनको प्रैक्टिस टेस्स ने बहुत ज्यारा है तो तीसरी बा गलती इनसान को याद रहती है तो आपको बहुत जारा है यह मिस्टेक्स तो वह चीज़े आपकी बहुत सब्सक्राइब करें चाहिए तो यह प्रैक्टिस टेस्स ना हमारे बुक्स में बहुत जारा चीज़े हैं जो नहीं होती कि खैबर पक्तुनफ़ा के टेक्स्बूक म प्रापर्ली मेंचिन नहीं होती है उसके सरफ एक टच दिया होता है या उसके तरफ एक मतलब सिंपल सी एक्स्लेनेशन होती है तो उनमें जो बेसिक डिटेल्स या उसकी बेसिक कॉंसेप्स है वह प्रैक्टिस टेस्स में आपके आ जाते हैं तो वह वहां पर अगर आप स् सेल्फ स्टेडी पर रिलाई किया है तो मैं भी खुद आपको सेल्फ स्टेडी सेजेस्ट करूंगा हां लेकिन अगर आप टेस्स आप ज़रूर दें और अगर आपकी कॉंसेप्स अच्छे नहीं तो पिर आप कोई अकैडमी जाइन कर सकते हैं यहां पर मेरे ख्याल से जो सेल्फ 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 अगर आप academy जाएं ना भी कर आप ingicon account ले ले लें तो वो आपको बहुत ज़्यारा फाइदा देखा भी यह इन्जी कॉन एकाउंट का ना मैं 185 प्लस की student से मनलब पूछ के मैंने खुद यूज़ नहीं किया तो बिरिली ऑनिस्ट बट मैं आपको यह बता दू कि बहुत सारे students ने यूज़ के और उनके marks बहुत ज्यादा अच्छे हैं सही है पिर आती है कि time को आपने किस तरह से utilize करना है तो इंटरंस exam के लिए सबसे important चीज है कि जोहीं आपका HSEC का exam हो जाता है आपने एक दिन भी जाया नहीं करना क्योंकि बाद में आपको बहुत ज़्यादा रिग्रैट होगा सही है आप एक दिन भी जाया करोगे ना बाद में एक दिन बहुत ज्यादा important हो जाता है तो प्रेशर आया कि हमें ऐसा फीर हो रहा था कि शायद हम रहना चाहें ठीग है हाला कि आप top scorer हो boards के लेकिन पिर भी आपको बहुत जारा tension होती है क्योंकि आपने properly पढ़ा नहीं होता तो मैं आपको ये personal advice दूँगा कि आप अपना time बिल्कु भी waste ना करें जितना आप अपन में आपके लिए बहुत जारा मुश्किल होगी तो consistent रहें खैरत तोड़ा पढ़ें लेकिन regularly पढ़ें ये आपको बहुत जारा फाइदा देगा आखिर में और इससे यह होता है कि आपसे चीज़ें बूलती भी नहीं है तो practice test में अगर आपके marks कमा है तो ये कोई problem नहीं है मैंने students को देखा है जिनके 120 से लेकर 140 के range में marks आते थे practice test में and they have score 180 plus marks in nd care सभी है तो इस पर आपने नहीं जाना क्यार मेरे practice test में कमा रहें तो उसके वाज़े से अगर आप tension लेंगे तो आपके अपनी study खराब होगी तो ये tension आपने नहीं लेनी सभी practice test की इतनी figure ना करें आपके अपने test असान होते हैं वो आपका easily cover हो जाएगा ठीक पिर आती है कि बात को students चीज़ा याद करते हैं पिर उनको ये problem आती है कि यार मुझसे तो ये बूल रहा है तो ये problem भी होगी जब तक आपने at least three times properly course को revise नहीं किया तो आपको चीज़े आपसे बूलेंगी आपसे बहुत जारा बूलेंगी आपको ऐसा feel होगा कुछ topics में आपको ऐसा लेगा कि ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं है तो ये common है ये हर किसी के साथ होता है तो इस पर भी प्रापरली या मेरे से concepts बूल रही है सही है तो इन चीज़े पर आपने confused नहीं होना ये आपके साथ होगा खैर है इसका ये कोई मसला नहीं है ये आपका cover हो जाएगा आप जितना जारा पर प्रैक्टिस करेंगे जितना प्रेवाइस करेंगे ये चीज़े आपकी easily cover हो B.O.M. Bank of MCQs की एक book है उनके 2 types of books है एक MCQs की book है एक उनकी points है जो उनने सिर्फ simple points बनाए तो आप MCQs की book ना ले वो आपका time बहुत जार अवेस्ट करेंगी आप उनके points वाले books ले तो अगर आप रट्टा नहीं मार सकते ना तो आप अगर वो points वाले books read करेंगे ना तो उ मेंटली बहुत जारा active हो जाते हो एक चीज़ जब आपसे let's suppose आप class में बैटे हो तो simple teacher lecture दे रहे तो आपको इतनी असानी से समझ नहीं आता लेकिन अगर teacher उसमें questions पूच रहे तो आप mentally बहुत जारा active हो जाते हो जो इसके वज़े से आपको चीज़े याद होती है तो आप यूज कर सकते हैं यह इस बुक्स में उनके लिए बहुत होना जिनका रटा अच्छा नहीं है जो क्रैमिंग नहीं कर सकते हैं जो याद कर सकते हैं मतलब completely word to word memorize ना तो उनके लिए कोई problem नहीं है लेकिन easily cover बहारे जी सही है और बस यही है मेरे खिया से यही चोड़ी च अच्छा पढ़ रहे हैं तो यह चीज़े हर किसी के साथ common होती है यह mental exertion और इसके विए काफी बंदा तक भी जाता है और कभी-कभी आप बहुत ज़रा पढ़ लेते हैं और आपसे silly mistakes हो जाती है प्रैक्टिस टेस्में आई कैड़े में कोई आपसे कुछ पूछ लिए और इसमें ऐसा नहीं हो सकता कि अगर पंजाब है उसकी population सबसे ज्यादा है सबसे ज्यादा स्टूएंस बहां से होते हैं तो अगर यह लोग इस तरह नहीं कर सकते हैं कि ऐसे एमस्टिस लेकर आए कि जिसके वाज़े से पंजाब को ज्यादा पेशा है क्योंकि वहां पर कोर्स आएगी ना तो इन तीन प्रोवेंसे से आएगी पंजाब और फेडरल को बहुत चोटे से प्राब्लम्स प्रेस करने पड़ते हैं जिस तरह मैं को सिंपल एग्जांपल बताता हूं जो हमारे टेस्ट हुआ है उसमें हमारे जो बायोजी के 12 MCQs थे वह हमारे बुक मे उसके बाद जो 14 MCQs इनने हटाएं तो उसमें से फिसिक्स हमारी KPK की वक से आए थी जो हमारी KPK की फिसिक्स की वोग है वो और फेडरल की एक ही वोग है ठीक है तो वो MCQs इनने फिसिक्स में हटा दिये मेरे खासे 8 MCQs प्राइएं जो कि पंजाब की वक में नहीं थी और वो हमारे बुक्स में थी वो सारे MCQ's, हमारे लिए वो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, अलरेडी वो MCQ's हमने करेक्ट कर लिए थे, लेकिन पिर भी वो हटा किये गए तो मतलब उनको एक एज मिल गया, जबकि वो MCQ's हमारे पहले से टीक थे तो हमें तो कोई फादा नहीं लेकिन उसका हमें कोई फादा ही नहीं हुआ क्योंकि वो MCQ's हटाए नहीं गए, अगर हमने वो MCQ's घलत कर दे तो बस they are considered wrong, तो इसमें यह है कि जो लोग तुक्का मार सकते थे, जिनकी मतलब तुक्का टीक हो गया, तो वो ज्यादा 5-6 मार्क ज्यादा स्कोर कर लिए कुछ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बाइलिजी पर आए ना, आप अपनी खेबर पक्तुनपा की बुक पढ़ें साही तरीके से, लेकिन उसके साथ पंजाब की टेक्स्ट बुक जरूर पढ़ें, या पंजाब की या फेडरल की, इन तोनों मेंसे आपने डिसाइड करना ह ठीक है, या आपको बहुत हाइदा देगा, और फिसिक्स आपकी अपनी बुक उसके लिए काफी है, सिर्फ ये केमेस्ट्री और बाइलिजी में तोड़ा सा मसला है, और केमेस्ट्री और बाइलिजी में पर आपके पास चाइस है, कि आप फेडरल यूज़ करें या आप प अगर आखरी बात में यही कहूंगा ना, कि अगर आपने महनत की है ना, तो फिर आपको टेंशन लेनी की ज़रूद नहीं है, आपको टेंशन लेनी की ज़रूद नहीं है, तो अगर आपने महनत की है तो बस पिर confident रहें, इंशालला आपके MDCAT भी clear हो जाएगा, और आपके test में marks भी बहुत अची आजाएंगी, ठीक है, अल्ला आफिस,